Hello guys, welcome to my channel. So आज की क्लास में हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि एनटीए ने ugc net की डेट निकाल दिया है, जैसा आपने सही सुना। सो अब टाइम बहुत कम रह गया है। सो आपका एग्ज़ाम 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर के बीच में होगा, ठीक है। सो जैसा कि आपको पता है, जो जून 2021 का एग्ज़ाम है वो डिले हो गया है कोविड की वजह से, और जो दिसंबर 2020 का एग्ज़ाम था वो भी नहीं हो पाया था। सो अब ये दोनों के दोनों एग्ज़ाम क्या किया है उन्होंने, मर्ज कर दिए हैं। अब ये दोनों के दोनों एग्ज़ाम एक साथ होंगे, ठीक है। सो अब जैसा कि स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये एनटीए ने जो नोटिस दिया है ये वो है। सो मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी, जिन्होंने भी अपना फॉर्म पहले नहीं भरा था किसी भी रीज़न से, या जिन्होंने भरा था लेकिन वो कंप्लीट नहीं कर पाए थे, तो अब आप वो फॉर्म को दोबारा भर सकते हैं, ठीक है। सो registration स्टार्ट हो चुकी हैं, जिन्होंने भी अभी तक application form नहीं भरा वो जाके भर सकते हैं। इसकी डेट 10 August से लेकर 5 September तक है। 5 September इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। और 6 September तक आप अपनी फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। 6 September लास्ट डेट है फ़ीस सबमिट करने की, और 7 September से लेकर 12 September तक आप में आपके फॉर्म में जो भी करेक्शन होगी आप वो कर सकते हैं। अगर आपके कोई भी फॉर्म में फ़ोटोज़ अगर गलत है या साइन की कोई प्रॉब्लम है या जो भी है, आप 7 September से लेकर 12 September तक उसे सही कर सकते हैं, ठीक है। सो एडमिट कार्ड की डेट अभी तक उन्होंने नहीं बताई है, मैं आपको बता चुकी हूँ। आपका एग्ज़ाम 6 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर तक होगा और ये दो शिफ्ट में होगा, ये मॉर्निंग शिफ्ट में होगा एक और एक इवनिंग शिफ्ट में होगा। आपकी जो भी शिफ्ट होगी वो आपकी एडमिट कार्ड के ऊपर लिखी होगी, आपको उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सो टाइम अब बहुत कम रह गया है, आपको अच्छे से मेहनत करनी है, ठीक है। सो और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.